आज ना मेरे घर में रोटियां बच गई थी, समझ नहीं आ रहा था कि आज मैं नाश्ते में क्या बनाऊं। तो मैंने उस बची हुई रोटी से इतना टेस्टी नाश्ता बनाया कि घर में सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आया और सब बहुत ही मज़े के साथ खाए। तो चलिए फ्रेंड्स, यह रेसिपी मैं आप सभी के साथ शेयर करती हूँ। तो चलिए हम रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मेरे पास रात की बची हुई दो तीन रोटियाँ रखी हुई है। हम ले लेंगे दो से तीन चम्मच बेसन, उसमें डाल देंगे थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा हल्दी पाउडर और थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर और इसे हम पानी डाल करके पतला सा घोल तैयार कर लेंगे। इसके एकदम ज़्यादा पतला नहीं करना है ना एकदम ज़्यादा गाढ़ा करना है। देख सकते हैं, बस इसी प्रकार से इतना ही पतला इसका बैटर तैयार करना है। बैटर बन करके तैयार है। अब हम एक कढ़ाई में डालेंगे एक चम्मच तेल और जब तेल गर्म हो जाएगा इसमें डाल देंगे हम आधा चम्मच जीरा, दो से तीन चम्मच मूंगफली और इसे हल्का सा लाल कलर आते तक के फ्राई कर लेंगे। इसमें हम डाल देंगे एक हरी मिर्च बारीक कटी हुई, एक प्याज बारीक कटा हुआ और साथ ही हम डाल देंगे इसमें अदरक लहसुन कुटा हुआ आधा चम्मच। सारी चीज़ों को हम हल्का सुनहरा होते तक के फ्राई कर लेंगे। इसके बाद इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा नमक। ध्यान रहे कि हमने नमक पहले से ही डाल दिया है। साथ ही इसमें हम डाल देंगे हल्दी पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर और आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च कलर के लिए। हम इसमें डाल देंगे दो मीडियम साइज़ के आलू उबले हुए और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ध्यान रहे कि नमक हल्दी हमने पहले से ही बैटर में घोल करके तैयार किया है, उसमें भी हमने हल्दी नमक लाल मिर्च का इस्तेमाल किया है, तो उस हिसाब से आप इसमें थोड़ा सा कम ही डालें। देख सकते हैं मसाला अच्छे से भुन करके तैयार है। लास्ट में हम इसमें धनिया डाल देंगे। यहाँ पर मैंने आधा कप मकई चिवड़ा लिया है, कॉर्न चिवड़ा, जिसे मैंने कटोरी की सहायता से टुकड़े कर लिए हैं, इसे मसल लिए हैं। एक कटोरे में हम ले लेंगे पानी और जो हमने रोटी रखी हुई है रात की बची हुई, उसे हम इस पानी में अच्छे तरीके से भिगा लेंगे। इसी प्रकार बाकी सभी रोटियों को भी हम भिगा करके रख लेंगे। ध्यान रहे कि आप रोटी को एकदम पहले से ना भिगाएं। अगर आप एकदम पहले से भिगा देंगे तो रोटी पूरी तरीके से टूट जाएगा और यह रेसिपी अच्छे तरीके से नहीं बन पाएगा। अब हम क्या करेंगे, जो हमने आलू का मसाला तैयार किया है उसे इस भीगी हुई रोटी के बीच में रख देंगे और इसका बड़ा सा एक बॉल बना करके तैयार कर लेंगे।
एक रोटी के हमें एक बॉल बनाकर तैयार कर लेना है। इसी प्रकार हम बाकी बची हुई रोटियों को भी बॉल बनाकर तैयार कर लेंगे। उसके बाद हमने जो बेसन का बैटर बना करके रखा है, उसमें इस रोटी के बॉल को डुबा देंगे। अच्छे तरीके से हमें इसे भिगा देना है, बेसन में डिप कर देना है। उसके बाद जो हमने चिवड़ा क्रश करके रखा है, उसमें इसे अच्छे तरीके से कोट कर लेंगे। देख सकते हैं इसी प्रकार से यह अच्छे तरीके से कोट हो चुका है। तो चलिए अब इसे हम फ्राई कर लेते हैं। कढ़ाई में मैंने लिया है तेल और इसे हम इसमें फ्राई कर लेंगे। थोड़ा रुक करके आप करछी चलाएं, तुरंत बिल्कुल भी इसमें करछी का इस्तेमाल ना करें। इसे हम अच्छे से डार्क सुनहरा कलर आते तक के फ्राई कर लेंगे। इसे फ्राई होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा क्योंकि रोटी ऑलरेडी पहले से ही पकी हुई है। तो यह देख सकते हैं अच्छे तरीके से फ्राई हो चुकी है, डार्क सुनहरा कलर आ चुका है। तो फ्रेंड्स, हमारी मज़ेदार सी टेस्टी सी रेसिपी बन करके तैयार हो गई है। आप भी एक बार ज़रूर इस रोटी की रेसिपी को बना करके देखिएगा, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। गारंटी है कि आपके घर के लोग ज़रूर आपकी तारीफ़ करेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको यह रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन की घंटी को प्रेस करना ना भूलें। थैंक यू फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.